Hello everyone, welcome to Tech with Ranjan presented by Advait Education AE & JE Exams and powered by GATE ACADEMY. Session में हर बार की तरह आज भी एक गवर्नमेंट जॉब वैकेंसी की डिटेल्स जो है वो आई हुई है और वही आपके साथ शेयर करने इस वीडियो में मैं आया हुआ हूं। तो चलिए देखते हैं कि ये गवर्नमेंट जॉब वैकेंसी किस ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से आई हुई है। So it is coming right away from Jharkhand. Jharkhand से ये वैकेंसी जो है ये रिलीज हुई है। Jharkhand SSC के तरफ से ये वैकेंसी आई हुई है, झारखंड कर्मचारी चयन आयोग की तरफ से। चलिए इसका पूरा डिटेल देखते हैं। तो JDLCC 2021 ने वैकेंसीज रिलीज़ की हुई हैं और यहाँ पर देखें जरा किस किस चीज़ के लिए वैकेंसीज जो है आई हुई है। तो बेसिकली देखा जाए तो कनिष्ठ अभियंता या कनीय अभियंता लिखा हुआ है, विद्युत, सिविल और मैकेनिकल के लिए जूनियर इंजीनियर की वैकेंसीज आई हुई है यहाँ पर। ठीक है, परीक्षा 2021 के हिसाब से डिप्लोमा लेवल पर कंबाइंड जो एग्जामिनेशन होगा 2021 के लिए उसका पूरा डिटेल यहाँ पर मेंशन्ड है। ये पूरा डिटेल आप www.jssc.nic.in पर भी जाकर के आप चेक कर सकते हैं। परीक्षा शुल्क जो यहाँ पर लिखा हुआ है वो सौ रुपये लिखा हुआ है। परीक्षा शुल्क में छूट झारखंड राज्य के जो आरक्षित कैटेगरी के जो कैंडिडेट्स होंगे उनके लिए है। ठीक है, उनके लिए परीक्षा शुल्क जो है रिवाइज्ड वो भी दिया हुआ है यहाँ पर। ठीक है, आइए इसका पोस्ट का डिटेल देखते हैं। पोस्ट का डिटेल्स अगर हम यहाँ पर देखें तो जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल के लिए अगर आप देखते हैं तो अनरिजर्व्ड कैटेगरी में 19 है, टोटल 19 यहाँ पर वैकेंसीज हैं। ठीक है, और अनुसूचित जनजाति में अगर आप देखें तो 12 है, अनुसूचित जाति में देखें तो 5, अन्य पिछड़ा वर्ग इसमें 3 है ना, पिछड़ा वर्ग जो है उसमें उस पर भी 3 है, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग जो है इसके लिए 4 है। तो कुल मिला के इलेक्ट्रिकल के लिए अगर मैं बताऊं तो टोटल 46 वैकेंसीज जो है वो यहाँ पर अवेलेबल होती हैं। वहीं अगर आप सिविल के लिए भी अगर आप देखें तो टोटल यहाँ पर 188 के आसपास सीटें इधर आती हैं, है ना। सिविल के लिए भी आप पूरा बाइफर्केशन देख सकते हैं। सिविल ब्रांच से जिन स्टूडेंट्स ने डिप्लोमा किया होगा, इससे पहले इलेक्ट्रिकल ब्रांच से जिन स्टूडेंट्स ने डिप्लोमा किया होगा और यहाँ पर मैकेनिकल से जिन्होंने डिप्लोमा किया होगा उनके लिए 51 सीटें अवेलेबल हैं। ठीक है, तो ये तीन ब्रांच के कैंडिडेट्स के लिए बहुत ही अच्छी खबर है, है ना, ये वैकेंसीज आई हुई हैं। अब यहाँ पर ये बाकी की डिटेल्स भी दी हुई है आपको, जिसमें कि आपकी सैलरी रेंज कितनी होगी और रिक्वायर्ड क्वालिफिकेशन कितनी है। ठीक है, तो अगर आप जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल के लिए ऑप्ट करते हैं तो यहाँ पर आपका पे मैट्रिक्स लेवल 6 का रहता है, 35,400 से लेके 1,12,400 तक आपकी सैलरी जो है वो जाती है। और यहाँ पर आप अगर इसमें क्वालिफिकेशन की बात करें तो एक बहुत ही अच्छी खबर ये है कि डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल में आपका डिप्लोमा जो है मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय संस्थान से होना ज़रूरी है, लेकिन अगर आपने डिग्री भी किया हुआ है, उच्च तकनीकी योग्यता भी अगर धारित करने वाले अभ्यर्थी हैं तो वो भी आवेदन देने के पात्र होंगे। उस पर्टिकुलर ब्रांच से अगर आपने, यानी इलेक्ट्रिकल से आपने अगर हायर क्वालिफिकेशन भी किया हुआ है, जैसे बी या बीटेक भी किया हुआ है, तो आप इस पर एलिजिबल होंगे, ऐसा इस पॉइंट पर मेंशन्ड है। ठीक है, तो ये काफ़ी कंफ्यूजन का स्टेट रहता है, तो वो इसके साथ क्लियर हो जाता है।
सिविल के लिए भी एग्जैक्टली सेम थिंग कि आपका सिविल में जो डिप्लोमा है वो रिक्वायर्ड है, लेकिन इसमें भी बी या बीटेक इन सिविल अगर है आपका हायर क्वालिफिकेशन तो वो एलिजिबल होंगे इसके लिए, ठीक है। से सैलरी लेवल जो है, पे बैंड जो है वो एकदम एग्जैक्टली सेम है सभी के लिए, है ना। मैकेनिकल के लिए भी एग्जैक्टली सेम है। यहाँ पर डिप्लोमा जो है या बी बीटेक आपका मैकेनिकल स्ट्रीम से होना ज़रूरी है, ठीक है। तो यहाँ पर अब देखिए, अभ्यर्थियों को आयोग में आवेदन पत्र प्राप्त होने की अंतिम तिथि तक जो भी न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता है वो उत्तीर्ण होना आवश्यक होगा। तो आपके माइंड में जो चल रहा है कि सर फाइनल ईयर अपीयर कर सकता है या नहीं कर सकता, उसका आंसर इस फर्स्ट पॉइंट में ही दिया हुआ है कि आवेदन जिस समय आप प्राप्त कर रहे हैं, ठीक है, आवेदन प्राप्त होने की आखिरी जो डेट है तब तक आपका डिग्री कंप्लीशन जरूरी है, ये रिक्वायर्ड है, ठीक है। तो न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता जो है उसका उत्तीर्ण होना रिक्वायर्ड रहेगा यहाँ पर, ठीक है। तो अच्छा, दूसरा एक और इंपॉर्टेंट थिंग, जो उपर्युक्त अनिवार्य योग्यता के अतिरिक्त जो अभ्यर्थी हैं उनका मैट्रिक या दसवीं कक्षा झारखंड राज्य में अवस्थित मान्यता प्राप्त संस्थान से, शैक्षणिक संस्थान से उत्तीर्ण होना जरूरी है। टेंथ जो है आपका वहां से होना कंपलसरी रहेगा, है ना, होना अनिवार्य रहेगा। तथा अभ्यर्थियों को स्थानीय रीति रिवाज, भाषा, परिवेश, इन सब चीज़ का नॉलेज होना भी जरूरी है। तो ये एक यहाँ पर एक और कंडीशन जो है वो लगा हुआ है, ठीक है। तो फाइनल ईयर का कंडीशन क्लियर, अदर स्टेट का कंडीशन आपका क्लियर हो जाता है, ठीक। अब आगे देखते हैं, तो अलग अलग कैटेगरी भी दिया हुआ है, खेल कूद वगैरह की कैटेगरी से भी अगर आप बिलोंग करते हैं तो उसमें जो मेडल है, उपलब्धि है, उसके हिसाब से आपका यहाँ पर प्रेफरेंस यहाँ पर तय होता है, ठीक है। प्रतियोगिता का स्तर जो है उसके हिसाब से दिया हुआ है कि उसमें आपने कौन सा पोजीशन अटेन किया, उस अकॉर्डिंग भी आपको कैसा प्रेफरेंस मिलता है, ठीक है। और अब एज लिमिट की भी अगर बात करें तो उस हिसाब से एज लिमिट किस रेफरेंस डेट के हिसाब से देखी जा रही है, ठीक है। एक अगस्त 2021 के रेफरेंस पर इन सभी के लिए देखी जा रही है। मिनिमम एज लिमिट जो है वो 18 साल की है यहाँ पर, ठीक है। अधिकतम एज लिमिट जो है वो 25 जनवरी 2016 द्वारा यथा निर्धारित जो इस, इस सेक्शन में जो मेंशन्ड है वो अनारक्षित या आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए जो है वो 35 वर्ष की है। और अदर जो दूसरी और भी कैटेगरीज यहाँ पर जो मेंशन्ड है ना, पिछड़ा वर्ग अनुसूची पुरुष, अत्यंत पिछड़ा वर्ग अनुसूची एवं ये, तो इनके लिए सैंतीस वर्ष है ना। और महिला, महिला अनारक्षित, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित वर्ग एवं पिछड़ा वर्ग के लिए ये अड़तीस वर्ष तक जाता है। और अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति, पुरुष और महिला दोनों के लिए ही ये चालीस वर्ष तक जाता है। तो आप मान के चलिए कि ये मैक्सिमम जो एज जो यहाँ पर अलाउड है वो चालीस साल तक है और मिनिमम फ्रॉम एटीन ईयर्स। चलिए आगे इसमें और चीज़ें देखते हैं, ठीक है। आगे इसमें और काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर आपको किन किन चीज़ों में छूट मिल रही है क्या एज लिमिट्स वगैरह के हिसाब से, तो उसका डिटेल दिया हुआ है। कैटेगरी वाइज यहाँ क्या क्या रिलैक्सेशन है वो सब भी बताया हुआ है, ठीक। चलिए और कुछ नेक्स्ट डिटेल देखें। पात्रता की कंडीशन में फिर से यहाँ पर देखिए मेंशन्ड है, है ना, कि आपका आ, उसी राज्य से, झारखंड राज्य से आपका मान्यता प्राप्त शैक्षणिक संस्थान से टेंथ जो है वो उत्तीर्ण होना रिक्वायरमेंट है, ठीक है।
तो हाँ, यहाँ पर देखिए आरक्षण जो जितने भी टाइप के रिजर्वेशंस एप्लीकेबल है उनका पूरा डिटेल दिया हुआ है ना, एक एक एक, एक चीज़ पूरा प्रॉपरली स्पेसिफाई करके बहुत ही डिटेल्ड वे में, डिस्क्रिप्टिव वे में काफ़ी बढ़िया से ये नोटिफिकेशन तैयार किया गया है, है ना, कि जाति प्रमाण पत्र है तो उसके बारे में पूरा पैराग्राफ जो है वो मेंशन कर रहा है ना, तो ऐसा पूरा डिटेल है यहाँ पे। तो आप इसके थ्रू जा सकते हैं, ये पूरा का पूरा पीडीएफ भी आपके पास अवेलेबल रहेगा, ठीक है। और ऑफिशियल वेबसाइट पर भी आपको ये पीडीएफ मिल जाएगा, इस वीडियो के कमेंट सेक्शन पर भी आपको ये पीडीएफ मिल जाता है, ठीक। तो ये कैटेगरी वाइज ये जो डिटेल्स हैं वो आपको मिलते हैं इसी के साथ। अब ऑनलाइन आवेदन भरने से पहले आपको इतने जो दिशा दिशा निर्देश जो हैं ये आपको बहुत बढ़िया तरीके से ध्यान में रखने होंगे, ठीक है, है ना, कि आप अपने नाम की स्पेलिंग भी वैसा लिखेंगे जैसा टेंथ के मार्कशीट पर आपके मेंशन्ड होगा। तो इन सब चीज़ों का काफ़ी ध्यान देना यहाँ पर ज़रूरी है। तो इस वजह से इस फॉर्म को भरने के समय बहुत ही सावधानी से, बहुत ही डिटेल और अच्छे वे में आपको फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा। हालांकि जब मिस्टेक भी अगर सपोज हो जाती है तो यहाँ पर इस एग्जाम में उसका भी प्रोविजन है, आपको करेक्शन का भी एक समय दिया जाएगा अलग से, ठीक है। अभी आएंगे उस पॉइंट पर। फॉर्म कहाँ पे फिलअप करेंगे, देखिए इसके लिए ऑफिशियल वेबसाइट मेंशन है www.jssc.nic.in पर आप जाएंगे, वहां पर online application for JDL CCE 2021 को आप क्लिक करेंगे और उसके बाद फिर रजिस्ट्रेशन के ऑप्शन में जाएंगे, वहां से जो भी रिक्वायर्ड डेटा मांगा जाएगा वो आपको फिलअप करना रहेगा, ठीक है। पूरा डिटेल में बताया हुआ है कि सेव एंड कंटिन्यू करने के बाद फिर आप अगले पेज पर जाएंगे, वहां पर आप जो जो कंडीशन है उसको आप पूरा पूरा करेंगे, फिर जो फीस आपको पेमेंट करना है उसका डिटेल, फिर स्कैंड फोटो और सिग्नेचर जो आपको अपलोड करना है इसका पूरा डिटेल बढ़िया से बताया हुआ है इसमें, ठीक है। आवेदन की प्रविष्टियों में संशोधन ये दिया हुआ है कि 28 फरवरी के 11 बजे से लेके दिनांक 2 मार्च तक के मध्य रात्रि तक जो ऑनलाइन आवेदन पत्र में नाम, जन्मतिथि, ईमेल आईडी है ना, या मोबाइल संख्या, इसको छोड़ के बाकी कुछ भी अगर आपने गलत लिख दिया है या कुछ भी मिस्टेक हुआ है तो वापस से लिंक अवेलेबल कराई जाएगी आपको इस ड्यूरेशन के भीतर, ताकि आप उसको वापस से करेक्ट कर लें, है ना। उसमें अगर कोई मिस्टेक हुआ है तो उसको करेक्ट कर सकते हैं आप इसको। तो ये पूरा डिटेल दिया हुआ है। फॉर्म भरने की पूरी कंप्लीट डिटेल्स अगर हम देखें तो यहाँ पे क्या है, रजिस्ट्रेशन करने और सूचना दर्ज कराने हेतु 23 जनवरी से लेके 23 जनवरी 2022 से लेके 22 फरवरी 2022 तक आप फॉर्म इस पर फिलअप करते हैं, ठीक। वहीं आपको ऑनलाइन फी का पेमेंट करने के लिए 25 फरवरी 2022 की मध्य रात्रि तक का समय जो है इसमें दिया जाता है। फोटो और सिग्नेचर अपलोड करके आवेदन पत्र का प्रिंट आउट लेने के लिए आपको 27 फरवरी 2022 तक का समय दिया जाता है। और करेक्शन का समय जैसा मैंने आपको बताया कि अगर कुछ इन डिटेल्स को छोड़ के बाकी किसी में भी अगर कोई करेक्शन है आपका तो उसके लिए 28 फरवरी से लेके 2 मार्च 2022 तक का समय दिया जाता है। तो आप ये समझ सकते हैं कि 2 मार्च 2022 तक फॉर्म फिलअप का पूरा प्रोसेस फुल्ली कंप्लीट हो जाता है यहाँ पर, ठीक है। परीक्षा शुल्क के भुगतान करने की भी प्रक्रिया पूरी गिवन है आपको, है ना, कि किस तरीके से होगा। अब जो एग्जाम होगा उसका पैटर्न क्या है, एग्जामिनेशन पैटर्न ओवरऑल किस तरीके से होता है, ठीक है। तो सीबीटी बेसिस पर टेस्ट होगा आपका, है ना, सीबीटी बेसिस पर टेस्ट होगा।
और इसका क्या कंडीशन है देखते हैं, ठीक। परीक्षा एक चरण मुख्य परीक्षा में ली जाएगी। परीक्षा के सभी प्रश्न एमसीक्यू टाइप होंगे, है ना, multiple option multiple option questions रहेंगे यहाँ पर। हर एक क्वेश्चन पर आपको थ्री मार्क्स अटेन होते हैं, हर एक सवाल का तीन नंबर आपको मिलता है सही आंसर करने पर, और हर सही आंसर के लिए थ्री मार्क्स और हर गलत आंसर के लिए एक मार्क्स का डिडक्शन जो है वो किया जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन जो आपका होगा प्रश्न पत्र वो हिंदी और अंग्रेजी दो भाषा में होगा, तो लैंग्वेज का भी आपको उसमें टेंशन नहीं है, दोनों ही लैंग्वेज अवेलेबल है यहाँ पर, है ना। और इन पदों के लिए सीधी नियुक्ति हेतु मुख्य परीक्षा के विषय एवं पाठ्यक्रम ये बताया हुआ है। तो देखिए जो मेन एग्जाम आपका कंडक्ट होगा ये कैसा होगा के लिए दो पत्र होंगे, यहाँ पर दो पेपर होगा आपका मुख्य परीक्षा के लिए, ठीक है। दो अलग अलग शिफ्ट्स में ये परीक्षा जो है ये कराए जाएंगे। हर प्रत्येक प्रश्न पत्र के परीक्षा की अवधि दो घंटे की होगी और विषय क्या क्या होंगे देखिए, आपका जो पहला पत्र होगा, पहला जो पेपर होगा उसमें 120 क्वेश्चन रहेंगे और एग्जाम का ड्यूरेशन टू आवर्स का रहेगा, दो घंटे का। इसमें सामान्य अभियांत्रिकी यानी जनरल इंजीनियरिंग का जो आपका क्वेश्चन रहेगा अस्सी, एट्टी क्वेश्चंस, और सामान्य ज्ञान का जो क्वेश्चन रहेगा वो चालीस प्रश्न रहेगा, ठीक है। जो सेकंड पेपर होगा, सेकंड पेपर पर आप देख सकते हैं कि आपके जो भी रिस्पेक्टिव स्ट्रीम से आप बिलोंग करते हैं उसके क्वेश्चंस रहेंगे। 120 सवाल सीधे सीधे आपके रिस्पेक्टिव स्ट्रीम से ही रहेंगे और दो घंटे का समय आपको मिलता है। अब सिलेबस पे अगर बात करें तो सामान्य अभियांत्रिकी जनरल इंजीनियरिंग जो है ये सिविल के लिए, इलेक्ट्रिकल के लिए, स्ट्रक्चरल के लिए, सबके लिए पूरा डिटेल दिया हुआ है ना, मैकेनिकल के लिए कि क्या क्या इस पर एलिजिबल है, पूरा टॉपिक के साथ पूरा गिवन है। सामान्य ज्ञान के लिए भी पूरा डिटेल यहाँ पर दिया हुआ है, आप देख सकते हैं, है ना। ये पीडीएफ में आपको पूरा कुछ मिल जाएगा, सामान्य विज्ञान, सामान्य गणित, है ना, जनरल मैथमेटिक्स हो गया, और मानसिक क्षमता की जांच, इन सब का पूरा कंडीशन दिया रहेगा। अब पेपर टू पे जब जाएंगे, जब जो डिटेल्ड फॉर्म में जिसमें होने वाला है सारा कुछ, तो सिविल के लिए देखिए यहाँ पर पूरा डिटेल दिया हुआ है ना, सिविल का पूरा डिटेल है। फिर इसके बाद आगे बढ़ेंगे तो मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लिए पूरा डिटेल रहेगा कि कौन कौन से सब्जेक्ट्स यहाँ पर एप्लीकेबल रहेंगे, है ना। फिर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के लिए भी आप देख सकते हैं कि पूरा का पूरा डिटेल रहेगा, है ना। बेसिक इलेक्ट्रिकल, ये सब सब बहुत सारे सब बेसिक के जो कंडीशंस हैं वो सब पूरे गिवन है ना, कौन कौन से सब्जेक्ट्स हैं वो सब पूरा डिटेल में दिया हुआ है ना। बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स का पार्ट है, सब चीज़ है। सो, मुख्य परीक्षा के आधार पर जो मेरिट लिस्ट जो होगी वो यहाँ पर जनरेट होगी, ठीक है। मेरिट लिस्ट जो होगी वो इसके हिसाब से क्रिएट की जाएगी। तो देखिए परीक्षा में मिनिमम कट ऑफ जो है, मिनिमम जो क्वालिफिकेशन मार्क्स होगा या परसेंटेज होगा वो कितना होगा अनारक्षित के लिए 40% अटेन करना कंपलसरी रहेगा, ठीक है। बाकी लोगों का भी कंडीशन यहाँ पर दिया हुआ है। प्रमाण पत्रों का सत्यापन है ना, उसका जो अटेस्टेशन है ये किस तरीके का होना चाहिए, सब पूरा डिटेल यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक।
तो काफ़ी बढ़िया तरीके से इसका डिटेल दिया हुआ है, ठीक है। अगर रीवैल्यूएशन का ऑप्शन भी यहाँ पर क्रिएट हो सका है, ठीक है, रीवैल्यूएशन का ऑप्शन भी यहाँ पर अवेलेबल है। आप देख सकते हैं कि अगर किसी भी टाइप से आपको रीवैल्यूएशन परीक्षा प्रकाश परीक्षा फल यानी रिजल्ट आने के बाद सात दिनों के अंदर अगर आप रीवैल्यूएशन भी कराना चाहते हैं तो फाइव हंड्रेड रुपीज़ का चार्ज दे करके आप वापस से रीवैल्यूएशन इस पर करवा सकते हैं, ठीक है। तो ये बेसिक इस पर डिटेल्स दी हुई हैं, ठीक है। आई होप कि ये डिटेल पूरा प्रॉपर आपको बढ़िया से समझ में आया होगा। इसके बाद फिर यहाँ पे अलग-अलग जो प्रारूप है, है ना, अलग-अलग जो फॉर्म्स का जो टाइप है वो सब भी प्रॉपर पूरा यहाँ पर समझाया हुआ है ना, कि कौन सा फॉर्मेट, सब सभी का फॉर्मेट दिया हुआ है, जाति प्रमाण पत्र है या जो भी अलग-अलग जो है उनके डिटेल्स पूरे दिए हुए हैं, ठीक है। सो ये पूरा मेजर इन्फॉर्मेशन था, है ना। इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट थिंग ये है कि आपको पूरे जो डेट्स हैं वो बढ़िया से ध्यान में रहें कि एग्जाम फॉर्म फिलअप करने और एंड अप करने का डेट क्या है, इसमें बेसिक क्वालिफिकेशन क्या क्या। आई होप मैंने आपको पूरा डिटेल बताया हुआ है। अदर स्टेट से अप्लाई कर सकते हैं या नहीं, ये भी मैंने इसमें क्लियर किया, और फाइनल ईयर अपीयरिंग स्टूडेंट्स भी अपीयर नहीं कर सकते हैं, ये भी इसमें क्लियर हुआ। डिग्री एंड डिप्लोमा, डिप्लोमा की कंडीशन भी आई होप आप लोग को क्लियर हो गई होगी, ठीक है। सो मस्ट टाइप से इसकी प्रिपरेशन कीजिएगा और ज़बरदस्त तरीके से इसका एग्जाम दिलाइएगा। साथ ही मैं बता दूं आप लोग को कि इसकी अगर आप प्रिपरेशन करते हैं तो GATE ACADEMY live classes app आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं और वहाँ से काफ़ी सारे डिफरेंट स्ट्रीम्स के कोर्सेज भी ऑनगोइंग हैं, तो आप uh, उनमें अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से, क्योंकि सिलेबस यहाँ मेंशन्ड है तो इसके अकॉर्डिंग आप कोर्सेज सेलेक्ट कर सकते हैं और इसके लिए ज़बरदस्त तरीके की प्रिपरेशन कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए इस सेशन पर बस इतना ही। इस आई होप कि गवर्नमेंट जॉब की जो डिटेल थी ये आप लोगों के लिए यूजफुल साबित होगी। मिलता हूँ आप सभी से अगले गवर्नमेंट जॉब की डिटेल के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Till then, thank you very much.